हेलो फ्रेंड नमस्ते आज की वीडियो में आप लोग का स्वागत करता हूँ आपका अपना चैनल प्रोडक्ट सेर चैनल में हर्दिक स्वागत करता हूँ फ्रेंड चलिए आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ अगर आप internet टेडिंग करते हैं तो आपको किस इस टाइम फ्रेम पे आपको चार देखना चीए सबसे पहले आपको देखना चीए फ्रेम 15 मिनट का और 30 मिनट का इसमें डेफिनिटी दिखाता है कि इंटरेट टेडिंग के लिए और अपने को इमर्जिंग पैटन देखना है फ्रेम जो करेंट में जो बन रहा है वो पैटन अपने को बुलिश ट्रेन देखना है उपर की तरब जो मूवमेंट कर रहा है रिलाइबिलिटी अपने को दो इस्टार और तीन इस्टार देखना है फ्रेम चलिए आज की वीडियो इस्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो में आप लोग को दिखाने वालां फ्रेम सबस इमर्जिंग इमर्जिंग पैटन बुलिस इंगल्फिंग पैटन करेंट ग्रोथ देख लिए उपर की तरब मूव कर रहा है मार्केट इसका चार्ट पैटन देख लिए एक छोटा सा बीरीज केंडल बना है उसके ज़स्ट बगल में ग्रीन केंडल बना हुआ फ्रेंड डेफ इसी पर्टिकुलर स्टाफ में अगर कोई चार्ट बनता है तो अच्छा खासा रिटान देखी ही जाता है फ्रेंड चलिए नेक्स एर के बारे में बात कर लेते फ्रेंड नेक्स एर है पने पास उसीच का है फ्रेंड कोटाक महिंद्रा बैंक का देख लिजिए इसमें 30 मिन प्रेंड केंडल बनाए है उसके जश्ट बगल में ग्रीन कैंडल बनाए है जबर्दस्त मोमेंट बन रहा है इस पाटिकुलर स्टाउक में अगर आप रिशर्च कर कि अगर आप इन्वेस्मेंट करते हैं तो आपको अच्छा खासा रिटन देखने को मिल सकता है फ्रेंग ठीक है फ्रेंड चलिए नेक्स्ट सेर के बारे में बात करते हैं नेक्स्ट सेर है पने पास S.E.L. टेकनोलोजी का S.E.L. टेकनोलोजी के बारे में आप जानते हैं IT software का company है फ्रेंड एक छोटा सा देख लेजी बीरी स्केंडल बनाए है उसके जस्ट बगल में बुलीशite making동 बना फिर बगल में बुलीश bentart बना है फ्रेंड थीस मिन्यट के सिल्में में टाइնम से थीस्टफ हो एफ्रेंग त्री श्टार दिखा रहा है फ्रेंड इसमें भी रिलायबल एडिशन टू दा इस टेंडर इंगल्फिन पैटन फ्रेंड इसमें भी जबरदस्त पैटन मुवमेंट बन रहा है फ्रेंड ऐसी पर्टूकलर स्टॉक्स में अगर चार्ट केंडलिस्टिक अगर आप पकड़ते हैं केंडलिस्टिक जब मुवमेंट करता है रिवर्स करता है बुलिस्ट की तरफ तो आपको अच्छा खासा रिट्यान देखने को मिल सकते हैं इंटर्रेट टेडिंग में अगर आज की वीडियो अगर आप लोग को कहीं अच्छा थोड़ नॉलेजेवल लगा तो प्लिस वीडि को सब्सक्राइब करना बिल्गुल भी न भूले आप सभी कहीं देखने को गहराईं से बहुत बहुत धन्यवाद